बस्तर में घाटियों और पहाडियों के बीच बसे एक नक्सल परभावित गाउं कोलेंग से एक खुबसूरत तस्विर निकल कर सामने आई है इस तस्विर में स्यार्टियों का एक जवान बच्चों को पढ़ाता हुआ नजर आ रहा है दरसल कोलेंग बस्तर के मुख्याले जग्जलपूर से 55 किलोमेटर दूर बिहडों में बसा एक आदिवासी बाहुले गाउं है यहां सिक्षक जाना ही नहीं चाहते क्योंकि यहां का इतिहास बड़ा हिंसक रहा है नक्षलियों ने यहां कई ग्रामिणों और सरफंचों की हत्ते अभी की हैं एक समय में ये इलाका पूरी तरह से नक्षलियों का इलाका था यहां तक पहुँच पाना भी कठिन था कुछ समय पहले यहां CRPF की 80 बटालियन ने ग्रामिणों से एक बैठक रखी थी जिसमें विद्यार्थियों ने बताया कि यहां विशे विशे सग्य शिख्षक नहीं है फिर क्या था जवानों ने बच्चों को पढ़ाने का जिम्मा उठाया अब जवान रोज यहां कक्षा दसवी और बारवी के बच्चों को गणित और रिग्यान की पढ़ाई करवाते हैं यहां पहली बार हो रहा है कि पुलिसिंग से हट कर जवान अब छात्रों में सिच्छा का अलग जगाते नजर आ रहे हैं बस्तर से एक्स्प्रेस रिपोर्टर आश्वतूस्तिवारी